कांग्रेस 29 सालों बाद एक बार फिर से बिहार में अपनी शक्ति का प्रदर्शन इस jan akansha rally के तहत करने जा रहा है। इस mahagathbandhan में कांग्रेस रजद समेत कई घटक दल के नेता भी अपनी एकता का परिचय देंगे। तीन फरवरी यानी रविवार को होने वाले इस बिहार के ऐतिहासिक गांधी मैदान में जहां पे राहुल गांधी का आगमन होने जा रहा है, इस रैली के बारे में हम अभी biharimati कैमरामैन आशुका राज के साथ रितिका राज अभी अपनी टीम के साथ हम अभी पटना के पटना विश्वविद्यालय के प्रोफेसर, अंग्रेजी के प्रोफेसर अशोक कुमार के साथ और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता के साथ हम विशेष बातचीत करते हैं। तो आइए जानते हैं। सर, जहाँ पे हम हिंदू धर्म में देवी देवताओं को इतनी मान्यता दी जाती है, पूजा की जाती है उनकी, वहीं पे राम और दुर्गा के रूप में राहुल और प्रियंका को पोस्टरों पर दर्शाया जा रहा है, तो क्या ये सही है?
देखिए, जनता अपनी बातों को अपने तरीके से रखती है।
जी।
अब जो पूजा में इन सारी चीज़ों में विश्वास करते हैं, अपनी पौराणिक गाथाओं और कथाओं में विश्वास करते हैं, वो उन्हीं की भाषा में बोलते हैं। अब हमको बोलना होगा तो कहीं ना कहीं हम उस भाषा का प्रयोग करेंगे जिसका मैं प्रोफेसर हूँ।
जी।
कुछ उसकी कहावत कहूँगा, कुछ उस तरह की बात कहूँगा।
जी।
इसीलिए आप उनकी भावना पे जाएं, उनकी मूरत पे ना जाएं।
जी।
उसमें अगर वो कहती हैं कि इनमें वही सारे लक्षण हैं जो एक देवी देवताओं में हैं, तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। ये तो हर पुरुषों में होना चाहिए, वो आदर्श होते हैं देवी देवता, हर व्यक्ति में होना चाहिए।
सर, तो इस पे विपक्ष नेता का कहना है कि ये वोट समर्थन के लिए है और इस पे एफआईआर दर्ज भी कराया गया है, तो इसके बारे में आपका क्या कहना है?
कौन कहते हैं इस पर? विपक्ष लोग।
जी।
<laughs> विपक्ष लोग पहले राम जन्मभूमि को पॉलिटिक्स से बाहर निकालें और लोगों को भक्ति में ही रहने दें और राजनीतिकरण न करें।
जी।
उनसे ज़्यादा कौन ये भगवाकरण और राजनीतिकरण करता है?
जी।
वो ये सब तरह की बात न करें, वो ये हम लोगों तक छोड़ दें।
जी। सर, अभी जहाँ पे प्रियंका गांधी को कांग्रेस में एक ऊर्जा का प्रभाव माना गया है, तो इस mahagathbandhan से अभी वो अलग हटती नज़र आ रही है, इसमें उपस्थित वो नहीं नज़र आ रही हैं, तो इसकी क्या वजह है?
कांग्रेस पार्टी के अभी सर्वमान्य नेता हमारे अध्यक्ष राहुल गांधी जी हैं।
जी।
किस व्यक्ति से कहाँ और कैसे काम लेना है, ये निर्णय वो करते हैं और बखूबी बढ़िया निर्णय करते हैं। उनकी जिम्मेवारी अपने जनरल सेक्रेटरीज के रूप में उत्तर प्रदेश में है और पूर्वी उत्तर प्रदेश में है। अभी उनका कार्यकलाप वहीं तक सीमित है। पूरे हिंदुस्तान लेवल पर की जिम्मेवारी अभी उन्हें नहीं दी गई है, तो वो जगह जगह जाएंगी तो अभी उसकी आवश्यकता नहीं है।
जी।
राहुल जी काफ़ी समर्थ हैं इस काम को करने में और जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ प्रियंका जी रहेंगी, बिहार भी आएंगी अगर लोग चाहेंगे तो।
जी। जी। हम्म।
सर, इस mahagathbandhan में आपकी क्या सहभागिता है, हम ये जानना चाहते हैं।
नहीं, हम तो कांग्रेस के सिपाही हैं, बहुत पुराने हैं, करीब छत्तीस साल पहले से हम हैं कांग्रेस में और काफ़ी एक्टिव रहे हैं, आज भी हम काफ़ी एक्टिव हैं और तारिक साहब के साथ ही विशेष रूप से जुड़ के काम करते रहे हैं और आज भी तारिक साहब के साथ ही हम कांग्रेस में फिर वापस आए।
अच्छा। जी। हम्म। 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 जी।
और कांग्रेस तो हमारी बहुत पुरानी कर्मभूमि रही है, मुझे यहाँ आना हमेशा अच्छा लगता है।
जी।
काफ़ी जोश है, काफ़ी परिवर्तन है कांग्रेस में, वो पुरानी यादें आ रही हैं जहाँ कांग्रेस को आज हम देख रहे हैं और ये रैली के माध्यम से आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा कि लोगों में कितना उत्साह है, कितना विश्वास है और मोदी की विफलताओं का और कांग्रेस के जो अपने एजेंडा है, राहुल जी जिन चीज़ों को छूते हैं, आप देखिए कि वो जनभावनाओं से कितने जुड़े हुए हैं।
जी। हम्म। हम्म।
ये लोग तो सिर्फ बड़बोलापन है, उससे कहाँ तक चलेगी।
ओके। सुशासन राज्य में बढ़ते अपराध और शराबबंदी के फैसले को लेकर अभी आपका क्या कहना है?
देखिए, ये तो होना ही था। शराबबंदी तो इनका बुरी तरह फेल है और बल्कि इसने बाउंस किया है। पहले जो जितने रुपए में शराब मिलती थी, अब वो डोर टू डोर मिलने लगी। पहले दुकानों में मिलती थी, अब तो घर में सप्लाई होता है और लोग ज़्यादा दामों में खरीद रहे हैं। हाँ, कुछ सरकारी और गैर सरकारी लोगों की आमदनी ज़रूर इससे बढ़ गई है और परेशानियां तो जस की तस हैं। इन्होंने और बढ़ा दिया शराबबंदी में असफल होकर के। और ये तो बड़ी पुरानी बात है, शासन जब अपना धमक खो दे, अपना प्रभाव खो दे, तो क्रिमिनल्स लोग, उनकी एक्टिविटीज़ तो बढ़ ही जाती है। संसार यहाँ बिहार में देखिए तो सब कुछ ही फ्लॉप है।
जी।
प्रशासन नाम की कोई चीज़ नहीं है, भ्रष्टाचार अपने चरम पर है, डिक्टेटरशिप वहाँ दिल्ली में है और यहाँ बिहार में भी है, प्रजातंत्र तो कहीं है ही नहीं।
सर, तो हमें ये सुनने में आया है कि अगर ये कांग्रेस सरकार बनती है तो ये शराबबंदी के फैसले को आ, मतलब खारिज कर दी जाएगी, तो ये कहाँ तक उचित है आपके नज़र से?
देखिए, ये शराबबंदी खारिज हो जाए या नहीं हो जाए ये मायने नहीं है। मायने है कि घर में शांति बनी रहे, सुख सुविधा बनी रहे, समृद्धि बनी रहे, शराब उसे अफेक्ट न करे। ये कौन कहता है कि शराब पीना अच्छी बात है और शराब मिलनी चाहिए और बिकनी चाहिए? ये तो ये तो कोई भी व्यक्ति इसको श्लाघनीय नहीं मानेगा। लेकिन तरीका क्या हो इसका? वर्तमान सरकार ने तो तरीका इनका तो फेल हो ही गया, लेकिन इन्होंने तो और शराब पीने से जो असर होता था बंदी से उससे और ज़्यादा बढ़ गया, सारी घटनाएं ज़्यादा बढ़ गई, बिल्कुल फेल हो गया। तो इनको तो फेल होना ही था।
सर, अगर आपको अपने प्रिय सीट से चुनाव लड़ने का मौका मिलता है तो आप किस क्षेत्र को प्राथमिकता देते हैं?
देखिए, हर कोई चाहता है पहले कि जहाँ से वो ज़्यादा जुड़ा हुआ हो, जहाँ से लोगों से उसको यूँ भी सामाजिक स्तर पर भी जहाँ उनसे मुलाकात होती रही हो और कहीं न कहीं जैसे घर से जुड़ाव का महसूस होता हो, वहाँ से चुनाव लड़ना चाहता है आदमी।
जी। हम्म। जी।
हमारा मगध प्रमंडल है, हम वहीं से चुनाव लड़ना चाहेंगे।
जी।
मगध प्रमंडल में आज के दिन में कांग्रेस की संभावना नवादा सीट से लड़ने की ज़्यादा है।
हम्म। ओके।
हमारे ही प्रमंडल का, हमारे ही घर का पार्ट है, तो हम वहाँ प्रेफर करेंगे कि कांग्रेस से अगर हमको मौका मिलता है, नेता अगर हमको कहते हैं, मुझमें विश्वास उनका होता है, तो मैं वहाँ से लड़ूंगा।
हम्म। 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 सर, अभी नीतीश को दस प्रतिशत स्वर्ण आरक्षण दी गई है, तो इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
कि ये सब चुनाव के समय की बातें हैं, ये कहीं नौकरी कहाँ है।
जी। हम्म।
सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी की है और उस बेरोजगारी की समस्या में तो पूरा बजट आ गया, कहीं बेरोजगारी नज़र ही नहीं आई कि उनके लिए इनके पास क्या प्रावधान है, इस सरकार के पास क्या प्रावधान है।
जी। हम्म। हम्म।
बेरोजगारी तो कोई छू ही नहीं रहा, तो जब नौकरी ही नहीं है तो कौन सा आरक्षण और कहाँ की बात।
जी।
ये सब जुमलाबाजी है और ये सब कुछ होने होने वाला नहीं है, ये ऐसे ही रह जाएगा।
जी। जी सर। धन्यवाद सर। आगे की न्यूज़ अपडेट के लिए हम बने रहिए हमारे साथ। कैमरामैन आशिका राज के साथ रितिका राज, biharimati। धन्यवाद।